नमस्कार, ARISE NEWS में आपका स्वागत है। तो पेश है आज की अहम खबरें।
मानव शरीर में ज़्यादातर रोग अनियमित जीवन शैली व खराब खान पान के चलते पनपते हैं। इस तथ्य को मेडिकल साइंस ने बार बार सिद्ध किया है। सीवान के दरौंदा प्रखंड में स्थित जनता जनार्दन क्लिनिक के डॉक्टर जनार्दन सिंह कहते हैं कि शुद्ध खान पान व नियमबद्ध जीवन शैली अपनाकर लंबे समय तक निरोगी रहा जा सकता है। इसके साथ ही डॉक्टर जनार्दन सिंह कहते हैं कि रोग को लंबा नहीं खींचें, तुरंत रोग का इलाज करवाएं ताकि समय रहते उसका इलाज किया जा सके।
सिवान जिला के दरौंदा में पहुंचे हुए हैं। मेरे सामने क्लिनिक का नाम है जनता जनार्दन क्लिनिक। डॉक्टर जनार्दन सिंह ने किस तरह से अपने मरीजों को देखने के कार्य करते हैं, अभी हमने डॉक्टर साहब के पास उपस्थित हूँ। आइए हम परिचय लेना चाहेंगे।
देखिए, हमारा क्लिनिक जनता जनार्दन क्लिनिक क्लिनिक नाम से दरौंधा में उपस्थित है। ये स्टेशन से आगे छपरा के तरफ मेन रोड पर, माने मेन रोड पर एकदम अवस्थित है। आ, मेरा नाम डॉक्टर जनार्दन सिंह है।
सर, आपने यहाँ पे दरौंदा में आपने कितने सालों तक यहाँ बैठने के कार्य करते हैं? आपके हाथों द्वारा मरीजों को किस तरह से इलाज करने का काम करते हैं सर?
देखिए, मेरा डॉक्टरी का लगभग आप समय आप पूछ रहे हैं तो लगभग हमारा माने प्रैक्टिस करते हुए सोलह सत्रह बरस हो गया, लेकिन पर्सनली दरौंधा में हमारा क्लिनिक खोले हुए लगभग दस साल हो गया।
जी जी जी।
आ, अब रहा कि मरीज का देखने वाला जो आपने बात कह रहे हैं, तो हम जनरल फिजिशियन डॉक्टर हैं। आ, हमारे यहाँ हर तरह का केस को देखा जाता है, सिर्फ सिजेरियन केस यानी कि सर्जिकल केस छोड़कर गायनीज हो, जनरल मेडिसिन हो, ये हर तरह के मरीज, जैसे मान लेते हैं कि पेट से संबंधित, हृदय से संबंधित, फेफड़ा से संबंधित, मूत्र से संबंधित, शुगर से संबंधित, छोटे मोटे फोड़ा फुंसी से संबंधित, किडनी से संबंधित, यानी चाहे किसी भी महिला में मासिक धर्म की गड़बड़ी हो जाता हो, मासिक सही से नहीं आता हो, बाल बच्चे नहीं रुकते हों, इनफर्टिलिटी वाली कोई परेशानी हो, ये टाइप के हर तरह के मरीज हमारे यहाँ देखे जाते हैं।
सर, एक चीज़ आरो देखा जाता है, आपने तो दरौंदा एक होम ब्लॉक में आप बैठने का कार्य करते हैं, क्या लगता है आपके इतने साल तक आपने सेवा देने का कार्य कर रहे हैं, अगर यहाँ पे इस मौसम को देखते हुए किस तरह से लोगों को इस मौसम में किस तरह की बीमारी आपके पास मरीज आने का प्रयास करते हैं?
देखिए, अभी समय जो ठंडा का था, अब ये धीरे धीरे गर्मी में हम लोग परिवर्तित हो रहे हैं। और जब भी क्लाइमेट जब चेंज होता है तो वायरल फीवर, सर्दी, खांसी, बुखार, छोटे बच्चे में नमूनिया, मान लेते हैं कि बड़े में इन्फेक्शन लग जाने के वजह से डायरिया, डिसेंट्री का पेशेंट हम लोग के पास आते हैं।
सर एक चीज़ आरो देखा जाता है देहात में, जैसे पेट संबंधित बहुत सारे मरीज होते हैं, पेट संबंधित बहुत सारे तकलीफ होता है, जैसे देहात में खान पान सही नहीं होना, इसके चलते पेटों में अनेकों प्रकार की परेशानी से झेलना पड़ता है। अगर ये भी चीज़ देखा जाता है पेटों में खान पान की कमी से पथरी भी हो जाता है। उस तरह के मरीज अगर आपके पास आते हैं तो किस तरह से ट्रीटमेंट करके उसको सही करने का काम करेंगे?
देखिए <clears throat> बहुत बढ़िया माने आपने क्वेश्चन उठाए, हम बहुत खुश हैं कि माने ऐसे क्वेश्चन आप उठाएँ। देखिए, सबसे पहली बात है कि हम, मेरा काम है कि मरीज़ से पैसा कमा कर अपने बाल बच्चा को जिलाना, लेकिन मरीज़ को होना अच्छा खूब हमारे पास आए, अगरबत्ती लोग दिखाता है, वैसे काम तो हम नहीं करते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य किसी का भी अगर बढ़िया हो तो वो सबसे बड़ा सुखी है। लेकिन आजकल के जुरा युवा पीढ़ी में हम लोग ये देखने के चाह रहे हैं कि लोग घर के खाना को इग्नोर करके फास्ट फूड बाज़ार पर बिकने वाला ठेला पर चाउमीन हुआ, बर्गर हुआ, मान लेते हैं कि गोलगप्पा हुआ, अंडा रोल हुआ, कोल्ड ड्रिंक हुआ, ये सब पी पी कर हर मरीज़ अपने माने लाइफ स्टाइल को चाहे हार्मोन को डिसबैलेंस बना लेते हैं, जो कि शादी ब्याह होने के बाद अक्सर देखा जाता है कि जब तक ले वो पति पत्नी माने अगर डॉक्टर के पास नहीं जाता है लोग, वो सब का बाल बच्चा नहीं होता है। तो ये हम माने हर युवा पीढ़ी को चाहे हर व्यक्ति को चाहे आपके माने चैनल के माध्यम से संसार में जो भी हमारे बात को सुनता है उसको हम हिदायत देना चाहेंगे कि भाई आप घर का नीमक रोटी खाइए, लेकिन शुद्ध खाइए, माने रोड पर बिकने वाले ठेला पर का खाना मत खाइए, पानी ज़्यादा पीजिए, भगवान ने हर मौसम में हर तरह के माने साग सब्ज़ियाँ माने दिए हैं तो सीजनली हर चीज़ को खाना चाहिए। तो शरीर को इम्यूनिटी पावर माने बनाए रखने के लिए हमको संतुलित खाना घर से मिलेगा, बाज़ार के खाना से नहीं मिलेगा। बहुत लोग समझता है कि हम काजू किशमिश,
तो उस हिसाब से आपको पेट कभी खराब नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगा सर।
हाँ वो वो भी हम बात बताते हैं।
जी जी।
तो अब रहा बात कि देखिए, सबसे पहली बात यह है कि हम ये भी बताना चाहेंगे अपने माने आपके माने चैनल के माध्यम से कि हमारे शरीर में तीन हिस्सा पानी है और हम लोग पानी पीने से कंजूसई कर देते हैं, ठीक है। तो हम हर आदमी को ये बताना चाहेंगे कि पानी थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए। बहुत लोग करता है कि हम एक ही बार पाँच गिलास पी लिए, वो भी घातक है। उससे बार बार आदमी को बाथरूम लगेगा, पेशाब लगेगा, पेट में गड़बड़ी होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा। अच्छा, तो थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा मात्रा में पानी पीजिएगा तो पानी को भी डाइजेस्ट होना ज़रूरी होता है। अच्छा, अब मान लेते हैं कि किडनी का काम है, हमारे सारे जो खाना पा, पानी जो है, जो भी भोजन करते हैं तो उसका विटामिन निकाल कर और दूसरी चीज़ को माने पैखाना के रास्ता, पेशाब के रास्ता भेजने के लिए। लेकिन मान लेते हैं कि अब एक ही बार उसको इतना लोड दे दीजिए कि वो कामें करना बंद हो जाए, इसके चलते पेट में इन्फेक्शन हो जाता है, डायरिया हो जाता है, उसके चलते बुखार आने लगता है, सर्दी खांसी भी होने लगता है। तो ये सब माने हम लोगों को बचने के लिए माने सवेरे नाश्ता का टाइम सही होना चाहिए, दोपहरिया में भर पेट खाना खाना चाहिए, फिर तीन घंटा के बाद कुछ भूजा चाहे कुछ हल्का खाना खाइए, रात का हल्का कम खाइए। ये सब मान लेते हैं कि लोग को बचने के लिए, चाहे सेहत अच्छा रहने के लिए, चाहे मौसमी बीमारी ना हो, ये टाइप के जो रहेगा तो वो मरीज चाहे वो आदमी बार बार बीमार नहीं पड़ सकता है।
सर, एक सबसे बड़ी बात निकल के आपके पास आ रहा है, हृदय संबंधित, हृदय में टकराव के धड़कन बढ़ना, ये बहुत सारी चीज़ें देखा जाता है। लोग घबरा के बड़े बड़े हॉस्पिटल में चले जाते हैं। अगर वो तरह का मरीज आपके पास आते हैं तो किस तरह से ठीक कर कर उसे बिल्कुल सही करने का काम करेंगे?
देखिए, सबसे पहली बात है कि समाज चाहे बहुत पढ़े लिखे भी आदमी, उनके दिमाग में एगो मैनिया है कि बड़े डिग्री वाले चाहे बड़े हॉस्पिटल वाले, बड़े नर्सिंग होम वाले बहुत बढ़िया इलाज करते हैं। लेकिन हमारे पास जो मैंने ये क्वेश्चन आपने किया तो हम तो बहुत कमज़ोर आदमी हैं, हम कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि हमको कोई भी दबा सकता है। लेकिन अगर मान लेते हैं कि अगर कोई डॉक्टर बोल दिया है कि आपका बाईपास सर्जरी करना है, आपका माने तीनों बल्ब चाहे तीनों आर्टरी ब्लॉकेज किया हुआ है, तो अगर वो रोगी हमारे पास विश्वास करके आता है तो हम हो सकता है कि बिना बाईपास सर्जरी किए हुए हम उनके दवाई पर माने ठीक कर सकते हैं। आ, लेकिन एक वो सवाल इसमें है कि उनको आजीवन दवाई खाना पड़ सकता है, आजीवन उनको परहेज करना पड़ सकता है। अच्छा, बाईपास सर्जरी जो लोग करवाते हैं तो भाई मान लेते हैं कि अब जो बड़े बड़े नर्सिंग होम खोले हुए हैं तो भाई उनको तो खर्चा भी चाहिए। तो आजकल देखने को ये मिलता है कि तनी सा ब्लॉकेज हुआ तो ये भाई इतना डरवा दिया जाता है मरीज़ को कि वो डरा कर भाई कर्जा वर्जा में फंस कर माने जाकर माने अपना पैसा भी आ, फिर भी बाईपास सर्जरी करने के बाद आठ हज़ार दस हज़ार महीना उनको दवाई खाता खाना ही पड़ता है।
एक चीज़ देखा जाता है, पैरों में झिझनापट, नोसों में तनाव, बहुत माने दर्द से पीड़ित होते हैं, गेठिया जैसा बीमारी, उस तरह के सर मरीज अगर आपके पास आते हैं, ये देहात देखते हुए उस तरह के मरीजों को किस तरह से सेवा देकर बिल्कुल ठीक करने का काम करेंगे आप?
देखिए, पैर में झनझनाहट, मसल बर्निंग उसको कहा गया है। आ ये सब माने हम लोग का मान लेते हैं कि लिम्बिक सिस्टम एक होता है। लिम्बिक सिस्टम का माने अच्छा है, माने ब्लड के सर्कुलेशन करने का जो कार्य करता है हमारे माने सेंट्रल नर्वस, उसमें कहीं ना कहीं किसी न किसी ग्लैंड के माध्यम से माने ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है नहीं पहुंचने के वजह से मस, मसल पेन, चाहे घुटना में दर्द, चाहे किसी भी ज्वाइंट में। अच्छा, तो ये एक प्रकार के न्यूरोपैथिक पेन में आता है। आ इस टाइप का जो मरीज हमारे पास लोग आता है तो हमारे यहाँ लोग हंसते हुए लोग जाता है आ धन्यवाद देकर जाता है। अच्छा, एगो बात हम आपको बता देते हैं, बार बार एक ही बात बताना तो उचित हमको नहीं लगता है, लेकिन जिस टाइम में माने दूसरा लहर कोरोना का आया था तो मैं अपने जान को माने हथेली पर रखकर जितने लोग को बचाए हैं, इसका साक्षी भगवान है। सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि हम किसान के लड़के हैं, हम गरीबी से बहुत जूझे हैं, आज भी जूझ रहे हैं। <clears throat> लोग के सेवा अभी तक ले देते आ रहे हैं, लेकिन हमसे अभी एक धूर ज़मीन कहीं नहीं खरीदाया है। हाँ हाँ, अपने बाल बच्चे के लिए, अपने भाई के लिए, अपने घर परिवार के लिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम माने पब्लिक को ये संदेश देना चाहते हैं, चाहे आप सर्वे भी कर लीजिएगा कि हमारे यहाँ उचित जांच, ब्रांड दवाई, ब्रांड जांच से कोई समझौता नहीं होता है। और मरीज के पास पैसा हो अन्यथा नहीं हो, सबसे पहले उसको ज़िंदगी बचाने का डॉक्टर जनार्दन सिंह काम करता है। और उसके बाद रोगी को लगता है कि हाँ हम डॉक्टर जनार्दन सिंह से बिल्कुल ठीक हो गए, तो मैंने खुशी खुशी वो लोग मैंने जो भी पैसा दिया मैंने अपने पॉकेट में ले लिए। कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं किए कि आपको पैसा दे कर जाना है, आप जाइए चौंपा दीजिएगा। ये मेरा चैलेंज है और मैं पूरा दवा के साथ कहते हैं, आप पूरे हमारे माने भ्रमण करके पूछ लीजिएगा कि मैंने कितने माने लोग के यहाँ हमारा पैसा पड़ा हुआ है, लेकिन किसी के यहाँ तगादा भी करने के लिए नहीं जाते हैं।